हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है VLC media player 3.0.11 कैसे डाउनलोड करते हैं, कैसे इंस्टॉल करते हैं विंडो 10, 8, 7 के अंदर वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आप अपने लैपटॉप या पीसी के अंदर कोई भी ब्राउजर ओपन कर लीजिएगा। ब्राउजर ओपन करने के बाद आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप करना है VLC और इंटर कर देना है। इंटर करते ही आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं VLC का ऑफिशियली वेबसाइट ओपन हो जाएगा। बाकी ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, या तो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक को कॉपी कीजिएगा, अपने ब्राउजर की यूआरएल में पेस्ट कीजिएगा, इंटर कीजिएगा तो भी डायरेक्टली ये पेज ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे Download VLC दिख रहा है, या तो आप यहाँ पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं, या नहीं तो आपको यहाँ पे एरो दिख रहा है, एरो के ऊपर आप क्लिक कीजिएगा। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको विंडो दिख रहा है, ये थर्टी टू बिट का EXE download करने के लिए यहाँ पे विंडो सिक्सटी फोर दिख रहा है, यहाँ पे आप क्लिक करके सिक्सटी फोर बिट का EXE download कर सकते हैं। तो आप जिस भी पीसी या लैपटॉप के अंदर इंस्टॉल करना चाहते हो वो पहले चेक कर लीजिएगा। यदि थर्टी टू बिट होगा तो थर्टी टू बिट का EXE download कीजिएगा, सिक्सटी फोर बिट होगा तो सिक्सटी फोर बिट का EXE download कीजिएगा। यदि आपको नहीं पता कैसे चेक करते हैं तो चलिए वो भी बता देता हूँ। आपको क्या करना है, इसको मिनिमाइज करके डेस्कटॉप के ऊपर जाना है। डेस्कटॉप के ऊपर आपको this PC या my computer दिखेगा, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक कर देना है। राइट क्लिक करने के बाद आपको प्रॉपर्टी के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। आपको क्या करना है, यहाँ पे सिस्टम टाइप के आगे चेक करना है, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। यदि यहाँ पे थर्टी टू बिट लिखा होगा तो थर्टी टू बिट का EXE download करना है। यदि यहाँ पे आपको सिक्सटी फोर बिट लिखा होगा तो सिक्सटी फोर बिट का EXE download करके इंस्टॉल कर लेना है। मेरे केस में यहाँ पे सिक्सटी फोर बिट का है, इसलिए आपको सिक्सटी फोर बिट का EXE download करके इंस्टॉल करके दिखाऊंगा। आप सेम तरीके से थर्टी टू बिट का EXE download करके इंस्टॉल कर लीजिएगा। चलिए अभी मैं इसको क्लोज करता हूँ, वापस फिर से वेबसाइट के ऊपर चलते हैं। यहाँ आने के बाद आपको क्या करना है, एरो के ऊपर क्लिक कर देना है। एरो के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे यदि आपके केस में थर्टी टू बिट होगा तो यहाँ से थर्टी टू बिट का EXE download कर लेना है। यदि मेरे केस में सिक्सटी फोर बिट है इसलिए सिक्सटी फोर बिट का EXE download करने के लिए मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। आपको क्या करना है, यहाँ पे कुछ सेकंड वेट करना है। कुछ सेकंड वेट करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। आप जहाँ भी EXE को सेव करना चाहते हो फोल्डर सेलेक्ट करके सेव पे क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करते हैं ये डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। आपको कुछ नहीं करना है, कुछ सेकंड वेट कीजिएगा। कुछ सेकंड वेट करने के बाद आपका EXE download हो जाएगा। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, उस फोल्डर के अंदर जाना है जहां आपने EXE को डाउनलोड किया हुआ है। वहां पे आपको इस तरह से एक EXE दिख जाएगा। अब आपको क्या करना है, EXE के ऊपर राइट क्लिक कर देना है। राइट क्लिक करने के बाद आपको प्रॉपर्टी के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यदि आपके केस में भी यहाँ पे अनब्लॉक दिखता है तो आपको क्या करना है, इसको टिक मार्क कर देना है, अप्लाई कर देना है। और यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक नहीं दिखता है तो सिंपली आपको ओके करके बाहर आ जाना है। अब हम इसको इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आप EXE के ऊपर डबल क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो EXE के ऊपर राइट क्लिक करके ओपन करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करके इंस्टॉल कर सकते हैं। तीनों चीज में से कोई एक चीज आप कर लीजिएगा। करते हैं इस तरह से विंडो आ जाएगा। आप जो भी लैंग्वेज सेलेक्ट करना चाहते हैं यहाँ से लैंग्वेज सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, ओके के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ये विंडो आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद फिर से ये विंडो आ जाएगा। आपको फिर से नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है, फिर से नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है, फिर से आपको इंस्टॉल के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से इंस्टॉलेशन होना शुरू हो जाएगा। आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे कुछ सेकंड वेट कीजिएगा।
कुछ सेकंड वेट करने के बाद इस तरह से विंडो आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, ये टिक मार्क हटा भी सकते हैं या नहीं तो रहने भी दे सकते हैं, इससे कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा। आपको फिनिश के ऊपर क्लिक कर देना है। अब आप देख रहे हैं इंस्टॉलेशन हो चुका है। यहाँ पे डेस्कटॉप पे शॉर्टकट आइकन भी आ चुका है। अभी हम देखते हैं जो इंस्टॉल किए हैं वो प्रॉपर काम करता भी या नहीं करता है। इसके लिए आपको क्या करना है, इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के लिए सिंपली आप इसके ऊपर डबल क्लिक करके ओपन कर सकते हैं या नहीं तो सर्च बार में जाकर VLC सर्च करके भी ओपन कर सकते हैं। दोनों में से आप कहीं से भी ओपन कर लीजिएगा। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो आ जाएगा। आपको फर्स्ट टाइम ये पूछेगा तो आपको क्या करना है, कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं आप देख रहे हैं विदाउट कोई एरर VLC प्लेयर ओपन हो चुका है। चलिए अभी मैं इसको बड़ा कर देता हूँ। आप देख रहे हैं बड़ा हो गया। अभी हम आपको इसका वर्जन भी दिखा देते हैं। वर्जन चेक करने के लिए आपको क्या करना है, हेल्प के ऊपर क्लिक कर देना है। अबाउट उसके ऊपर आप क्लिक कीजिएगा। क्लिक करते हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा। देख रहे हैं VLC 3.0.11 दिख रहे हैं। यही आज का हमारा टॉपिक था। आपको VLC media player 3.0.11 download करके इंस्टॉल करके दिखा दिया। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.